हलो डियर फ्रेंड्स, वन्स अगें वेलकम बेक टू माई योटूब चैनल सुधरी डिफैंस अकेडमी और जैसा कि प्यारे साथियों मैंने आपसे पहले भी बोला था पंद्रे तारीक की साम को एर फोर्स के एडमिट कार्ड रिलीज होंगे और आज वो हो चुके हैं सायद आप सभी ने देख लिया होगा आप ओफिशल बैफसाइट पर जाकर cesb.agniviryu.cdac.in पर जाकर लॉगिन करिएगा अपने मेल आईडी जिस समय आपने फॉर्म बरा था मेल आईडी और लॉगिन डिटेल्स जाल करके पासवर्ड और आप अमने एक्जाम सिटी और एक्जाम डेट डाउनलोड कर सकते हैं और बहतर घंटे पहले 21 तारीक को 24 से एक्जाम है आपका एक्जाम सेंटर कलियर हो जाएगा बिलकुल परेशान मत होईएगा मैंने आपको पहले भी बोला था कि 15 तारीक को ही एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे सामको एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं प्यारे साथियो और इसलिए प्लीज मैं सबसे कहना चाहूँगा दुबारा से रिपीट कर रहा हूँ ऑफिसियल मेल आईडी पर जो आपने बनाई थी और पास्वर्ट डाल करके आप लॉग इन कर सकते हैं एग्जाम सेंटर अभी किलियर नहीं हुआ है एग्जाम डेट आ चुकी है एग्जाम सिटी आ चुका है कि सहर में आपका एग्जाम होगा एएरफोर्स के एडमिट का रिलीज हो चुके हैं अग्णिवीर के लिए फस्ट इंटेक के लिए और एक बड़ी इंपोर्टेंट यह है अपडेट यह है कि आपके लिए बहुती बेहतरी इन बैच एएरफोर्स बेस सेकंड गुरूप डिसकसन और साइकोलोजीकल टेस्ट के लिए मैं आपके लिए एक तारीक से बैच बना रहा हूँ आप चाहें तो एक तारीक से ही आ सकते एक्जाम देके एक अगस्त दो हजार बाइस से एरफोर्स जीडी के लिए पिछले चार इंटेक में 800 प्लस बच्चे सेलेक्टेड हैं जो टॉपिक्स आपको पढ़ाय ज स्टार्ट होंगे एरफोर्स गुरुप डिसकसन और साइकोलोजीकल टेस्ट के लिए बागी इंफोर्मेशन के लिए आम उससे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थैंक्यू सो मच जै हिन जै भारत लव यू ओल